ओम शी दुर्गाए नमह अत शी दुर्गासब शती पहला अध्याइड बेधा रिशी का सुरत और समाधी को भगवती की महिमा बताते हुए बदु केटब वद का प्रसंग सुनाना विनियोग ओम प्रथम चरित्र के ब्रह्मा रिशी बहाकाली देवता गायत्री छंद नंदा शक्ति रक्त दंतिका बीज अगनी तत्व और रिगवेद सरूप है श्री महाकाली देवतागी प्रसंथा के लिए प्रथम चरित्र के जप में विनियोग किया जाता है ध्यान भगवान विश्णू के सोज आने पर मधू और कैटप को मारने के लिए कमल जन्मा ब्रह्मा जी ने जिनका स्तवन किया था उन महाकाली देवी का मैं सेवन करता हूँ वे अपने दस हाथों में खडग, चक्र, गदा, बाण, धनुष, परिग, शूल, भुशूंडी, मस्तक और शंख धारण करती हैं उनके तीन नेत्र हैं वे समस्र अंगों में दिव्या भुशनों से विभूशित हैं उनके शरीर की कांती नील मडी के समान है तथा वे दस मुख और दस पैरों से युक्त हैं ऐसी श्री महाकाली देवी जी को मैं बार बार पड़ाम करता हूँ ओन चंडी देवी को नमसकार है मारकेंडे जी बोले सूर के पुत्र सावर्णी जो आठवे मनु कहे जाते हैं उनकी उत्पत्ती की कथा विस्तार पूरक कहता हूँ सुनो सूर कुमार महाभाग सावर्णी भगवती महामाया के अनुग्रह से जिस प्रकार मनवंतर के स्वामी हुए वही प्रसंग सुनाता हूँ पूरकाल की बात है स्वारो चिश मर्वंतर में सुरत नाम के एक राजा थे जो चैत्रवंश में उत्पन हुए थे उनका समस्त भूमंडल पर अधिकार था वे प्रजा का अपने औरस पुत्रों की भाती धर्म पूर्वक पालन करते थे तो भी उस समय कोला विद्वनसी नाम के छत्रिये उनके शत्रु हो गए राजा सुरत की धंड नीती बड़ी प्रबलती उनका शत्रुों के साथ संग्राम हुआ यद्यपिक कोला विद्वनसी संख्या में कम थे तो भी राजा सुरत युद में उनसे परास्त हो गए तब वे युद भूमी से अपने नगर को लौट आए और केवल अपने देश के राजा होकर रहने लगे कोला विद्वन्सी ये किसी विशेश कुल के शत्रियों की संग्या है दक्षिण में कोला नगरी प्रसिद है वे प्राचीन काल में राजधानी थी जिन शत्रियों ने उस पर आक्रमन करके उसका विद्वन्स किया वे कोला विद्वन्सी कहलाए समूची प्रित्वी से अब उनका अधिकार जाता रहा किन्तु वहाँ भी उन प्रबल शत्रियों ने उस समय महाभाग राजा सुरस पर आक्रमन कर दिया राजा का बल छीड हो चला था इसलिए उनके दुष्ट बलवा निवम दुरात्मा मंत्रियों ने वहाँ उनकी राजानी में भी राजकिये सेना और खजाने को हतिया लिया सुरत का प्रबुत नष्ठ हो चुका था इसलिए वे शिकार खेलने के बहाने घोडे पर सवार हो वहाँ से अकेले ही एक घने जंगल में चले गए वहाँ उन्होंने विप्रवर मेधा मुनी का आश्रम देखा जहां कितने ही हिंसक जीव अपनी साभाविक हिंसा वृत्ति छोड़ कर परम शांत भाव से रहते थे मुनी के भहत से शिष उस्वन की शोभा बढ़ा रहे थे वहाँ जाने पर मुनी ने उनका सतकार किया और वे उन मुनी स्टेश्ट के आश्रम पर इधव दर्विचरते वे कुछ काल तक रहे फिर मम्ता से आकृष्चेत होकर वहाँ इस प्रकार चिंता करने लगे पूर्वकाल में मेरे पूर्वजो ने जिसका पालन किया था वही नगर आज मुझसे रही थै पता नहीं मेरे दुराचारी भृत्यगर्ण उसकी धर्म पूरक रक्षा करते हैं या नहीं जो सदा मद की वर्षा करने वाला और शूरवीर था वे मेरा प्रधान हाथी अब शत्रों के अधीन होकर ना जाने किन भोगों को भोगता होगा जो लोग मेरी कृपा धन और भोजन पाने से सदा मेरे पीछे पीछे चलते थे वे निश्चा ही अब दूसरे राजाओं का यह तथा और भी कई बातें राजा सुरत निरंतर सोचते रहते थे एक दिन उन्होंने वहां विप्रवर मेधा के आश्रम के निकट एक वैश्च को देखा और उससे पूछा भाई तुम कौन हो यहां तुमारे आने का क्या कारण है तुम क्यों शोक ग्रस्त और अन्मने से दिखाई देते हो राजा सुरत का यह प्रेम पूरक कहा हुआ वचन सुनकर वैश्च ने विनीद भावसिव ने प्रणाम करके कहा वैश्च बोला राजन मैं धनियों के कुल में उत्पन एक वैश्च हूँ मेरा नाम समाधी है मेरे दुष्ट स्री पुत्रों ने धन के लो मेरे विश्वस्निय बंधू ने मेरा ही धन लेकर मुझे दूर कर दिया है इसलिए दुखी होकर मैं वर्न में चलाया हूँ यहां रहकर मैं इस बात को नहीं जानता कि मेरे पुत्रों की स्त्री की अस्वजनों की कुशल है या नहीं इस समय घर में वे कुशल से रहते हैं अत्वा उन्हें कोई कर्ष्ट है वे मेरे पुत्र कैसे हैं क्या वे सदाचारी हैं अत्वा दुराचारी हो गए हैं राजा ने पूछा जिन लोभी स्त्री पुत्रादी ने धन के कारण तुमें घर से निकाल दिया उनके प्रतित्मार आप मेरे विशे में जैसी बात कहते हैं वैं सब ठीक है किन तु क्या करूँ मेरा मन निश्चुरता नहीं धारण करता जिनोंने धन के लोब में पढ़कर पिता के प्रति स्ने पती के प्रति प्रेम तदा आत्मिय जन के प्रति अनुराग को तिलांज ली दे मुझे घर से निकाल दिया है उनी के प्रति मेरे हिर्दे में इतना स्ने है बहा मते गुड़ हीन बंदूओं के प्रति भी जो मेरा चित इस प्रकार प्रेम मगन हो रहा है वे क्या है इस बात को मैं जान कर भी नहीं जान पाता उनके लिए मैं लंबी सासे ले रहा हूँ और मेरा हिर्दे अत्यंत दुखित हो रहा है उन लोगों में प्रेम का सरवथा अभाव है तो भी उनके प्रति जो मेरा मन निश्टर नहीं हो पाता इसके लिए क्या करूँ मारकेंडर जी कहते हैं ब्रह्मन तदन अंतर राजाओं में स्रेश्ट सुरत और वे समाधी नामक वैश्य दोनों साथ साथ मेदा मुनी की सेवा में उपस्त हुए और उनके साथ यतायोग नाई उकूल विन्हे पूर्वग बरताओं करके बैठ गए तद परशात वैश्य और राजा ने कुछ वारतालाव आरंब किया राजा ने कहा भगवन मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ उसे बताईए मेरा चित अपने अधीन ना होने के कारण वह बात मेरे मन को बहुत दुख देती है जो राज मेरे हाथ से चला गया है उसमें और उसके संपूर अंगों में मेरी ममता बनी हुई है मुनिशेष्ट ये जानते हुए भी कि अब मेरा नहीं है अज्यानी की भाती मुझे उसके लिए दुख होता है ये क्या है इधर ये वैश भी घर से अपमानित होकर आया है इसके पुत्र, इस्त्री और भृत्यों ने इसे छोड़ दिया है स्वजनों ने भी इसका परित्याग कर दिया है तो भी ये उनके प्रती अत्यां थार्दिक्स ने रखता है इस प्रकार ये तथम में दोनों ही बहुत दुखी है जिसमें प्रतेक्ष दोश देखा गया है उस विशे के लिए भी हमारे मन में ममता जनित आकरशन पैदा हो रहा है माभाग, हम दोनों समझदार है तो भी हम में जो बहुत पैदा हुआ है ये क्या है विवेक्षू ने पुरुष की भाती मुझ में और इसमें भी ये मूरता प्रतेक्ष दिखाई देती है रिशी बोले माभाग, विशे मार का ग्यान सब जीवों को है इसी प्रकार विशे भी सब के लिए अलग अलग है कुछ प्राणी दिन में नहीं देखते और दूसरे रात में नहीं देखते तता कुछ जीव ऐसे हैं जो दिन और रातरी में भी बराबर ही देखते है ये ठीक है कि मनुष्य समझदार होते हैं किन्तु केवल वे ही ऐसे नहीं होते पशू पक्षी और म्रिग आदी सभी प्राणी समझदार होते है मनुष्यों की समझ भी वैसी ही होती है जैसी उन म्रिग और पक्षियों की होती है तता जैसी मनुष्यों की होती है वैसी ही उन म्रिग पक्षी आदी की होती है ये तता अन्ने बाते भी प्राया दोनों में समान ही है समझ होने पर भी इन पक्षियों को तो देखो ये स्वेम भूख से पीडित होते वे भी मोवश बच्चों की चोच में कितने चाओं से अन के दानी डाल रहे हैं नर्शेष्ट क्या तुम नहीं देखते हैं ये मनुष्य समझदार होते वे भी लोब वर्ष अपने किये वे उपकार का बदला पाने के लिए पुत्रों के अभिलाशा करते हैं यद्यपी उन सब में समझ की कमी नहीं है ततापिवे संसार के सिती जन मरण की परंपरा बनाए रखने वाली भगवती महामाया के प्रभावद्वारा ममता में भवर से युक्त मोह के गहरे गर्थ में गिराए गए हैं इसलिए इसमें आश्चर नहीं करना चाहिए जगदीश्वर भगवान विष्णु की योग निद्रारूप जो भगवती महामाया है उनी से ये जगत मोहित हो रहा है वे भगवती महामाया देवी ज्यानियों के वीचित को बल पूर्वा खीच कर मोह में डाल देती हैं वे ही इस संपूर चराचर जगत की स्रिष्टी करती हैं तथा वे ही प्रसन होने पर मनुश्यों को मुक्ती के लिए वरदान देती हैं वे ही पराविद्या संसार बंधन और मोक्षी हेतु भूता सनातनी देवी तथा संपूर इश्वरों की भी अधीश्वरी हैं राजा ने पूछा भगवन जिने आप महामाया कहते हैं वे देवी कौन है ब्रह्मन उनका आविर्भाव कैसे हुआ तथा उनके चरिद्र कौन कौन है ब्रह्म वित्ताव में श्रेष्ट मार्शे उन देवी का जैसा प्रभाव हो जैसा स्वरूप हो और जिस प्रकार प्रादुर्भाव हुआ हो वे सब मैं आपके मुक्षे सुनना चाहता हूँ रिशी बोले राजन वास्ता में तो वे देवी नित्य सरूपा ही हैं संपूर जगत उनी का रूप है तथा उन्होंने समस्विष्ट को व्याप्त कर रखा है तथा पी उनका प्राकट्य अनेक प्रकार से होता है वे मुझसे सुनो यद्यपीवे नित्य और अजन्मा हैं तथा भी जब देवताओं का कारेसिद्ध करने के लिए प्रकट होती हैं उस समय लोख में उत्पन हुई कहलाती हैं कल्प के अंत में जब संपूर जगत एकारणव में निमंग्न हो रहा था और सबके प्रभू भगवान विष्टू शेष्णा की शया बिछा कर योग निद्रा का आश्रय ले सो रहे थे उस समय उनके कानों के मेल से दो भेंकर असुर उत्पन हुए जो मधू और कैटव नाम से विख्यात थे वे दोरो ब्रह्मा जी का वद्ध करने को त्यार हो गए भगवान विष्टू के नाभी कमल में विराजमान प्रजापती ब्रह्मा जी ने जब उन दोनों ध्यानक असुरों को अपने पास आया और भगवान को सोया हुआ देखा तब एकाग्रिचित होकर उन्होंने भगवान विष्टू को जगाने के लिए उनके नेत्रों में निवास करने वाली योग निद्रा का अस्तवन आरम किया जो इस विश्व की अधीश्वरी जगत को धारण करने वाली संसार का पालन और संगार करने वाली तथा तेजय स्वरूप भगवान विष्णु की अनुपम शक्ति हैं उन्ही भगवती निद्रा देवी की भगवान ब्रह्मा स्तुति करने लगे ब्रह्मा जी ने कहा देवी तुमी स्वाहा तुमी सुधा और तुमी वशटकार हो स्वर भी तुमारे ही स्वरूप है तुमी जीवन दायनी सुधा हो नित्य अक्षर पड़व में अकार उकार मकार इन तीन मात्राओं के रूप में तुम ही इस्तित हो तता इन तीन मात्राओं के अतिरिक्त जो बिंदू रूपा नित्य अर्द मात्रा है जिसका विशेश रूप से उच्चार नहीं किया जा सकता वे भी तुम ही हो देवी तुम ही संद्या सावित्री तता परम जननी हो देवी तुम ही इस विश्व ब्रह्मान को धारण करती हो तुम से ही इस जगत की स्रिष्टी होती है तुम ही से इसका पालन होता है और सदा तुम ही कल्प के अंत में सबको अपना ग्रास बना लेती हो जगन मही देवी इस जगत की उत्पत्ति के समय तुम स्रिष्टी रूपा हो पालन काल में स्थिती रूपा हो तथा कलपांत के समय संगहा रूप धारण करने वाली हो तुमी महा विद्या, महा माया, महा मेधा, महा स्मृति, महा मोह रूपा, महा देवी और महा सुरी हो तुम्ही तीनों गुलों को उत्पन करने वाली सबकी प्रकृती हो बेंकर कालरात्री, महारात्री और मोरात्री भी तुम ही हो तुम्ही श्री, तुम्ही ईश्वरी, तुम्ही हृरी और तुम्ही बोध सरूपा बुद्धी हो लज्जा, पुष्टी, तुष्टी, शांती और शमा भी तुम ही हो तुम खटक धारणी, शूल धारणी, घोरूपा तथा गदा, चक्र, शंक और धनुष धारण करने वाली हो बाण, भुशुंडी और परिग, ये भी तुमारे अस्र है तुम सौम्य और सौम्यतर हो, इतना ही नहीं, जितने भी सौम्य एवं सुंदर पदार्थ है उन सब की अपेक्षा तुम अत्यधिक सुंदरी हो, पर और अपर, सबसे परे रहने वाली परमेश्वरी तुम ही हो सर्व सुरूपे देवी, कहीं भी सत असत रूप जो कुछ वस्तुए है, उन सब की जो शक्ती है, वे तुम ही हो ऐसी अवस्था में तुमारी सुति क्या हो सकती है जो इस जगत की स्विष्टी पालन और संगहार करते हैं, उन भगवान को भी जब तुमने निद्रा के अधीन कर दिया है तब तुमारी सुति करने में यहां कौन समर्थ हो सकता है मुझको भगवान शंकर को तथा भगवान विष्णु को भी तुमने ही शरीर धारण कराया है अतय तुमारी सुति करने की शक्ती किस में है देवी तुम तो अपने इन उदार प्रभावों से ही प्रशंसित हो ये जो दोनों दुर्धर्ष, असुर, मधू और कैटब हैं इनको मोह में डाल दो और जगदीश्वर भगवान विष्णु को शीगरी जगा दो साथ ही इनके भीतर इन दोनों महान असुरों को मार डालने की बुद्धी उत्पन कर दो रिशी कहते हैं राजन जब ब्रह्मा जी ने वहां मधू और कैटब को मारने के उद्धेश से भगवान विष्णु को जगाने के लिए तमोगुड की अधिश्ठात्री देवी योग निद्रा की इस प्रकारिस्तुति की तब वे भगवान के नेत्र मुख नासिका बाहु हिर्दय और वक्षास्तल से निकल कर अव्यत्य जन्मा ब्रह्मा जी की द्रिष्टी के समक्ष ठड़ी हो गई बोलो योग निद्रा देवी की जए योग निद्रा से मुक्त होने पर जगत के स्वावी भगवान जनारदन उस एकारड़ों के जल में शेशनाक की शहिया से जाग उठे बोलो श्री भगवान विश्टू जी की जए फिर उन्होंने उन दोन असुरों को देखा वे दुरात्मा मधू और कैटव अत्यंत बल्वान तदा पराक्रमी थे और क्रोट से लाल आखें कि ये ब्रह्मा जी को खा जाने के लिए उद्ध्योग कर रहे थे तब भगवान शी हरी ने उठकर उन दोनों के साथ पाच जार वर्षों तक केवल बाहु युद्ध किया वे दोनों भी अत्यंत बल्व के कारण उन्मत हो रहे थे इदर महा माया ने भी उन्हें मोह में डाल रखा था इसलिए वे भगवान विष्टू से कहने लगे हम तुमारी वीरता से संतुष्ठ हैं क्यों हम लोगों से कोई वर मांगो शी भगवान बोले यदि तुम दोनों उच पर प्रसंद हो तो अब मेरे हाथ से मारे जाओ बस इतना साही मैंने वर मांगा है यहाँ दूसरे किसी वर से क्या लेना है रिशी कहते हैं इस प्रकार धोके में आ जाने पर जब उन्होंने संपूर जगत में जल ही जल देखा तब कमल लैन भगवान से कहा जहाँ प्रित्वी जल में डूबी हुई ना हो जहाँ सूखा सान हो वही हमारा वद करो रिशी कहते हैं तब तथास्तु कहकर शंक चक्र और गदाधर्ण करने वाले भगवान ने उन दोनों के मस्तक अपनी जांग पर रखकर चक्र से काट डाले इस प्रकार ये देवी महामाया ब्रह्मा जी की सुति करने पर स्वयम प्रकट हुई थी अब उन्हें तुम से उनके प्रभाव का वर्ण करता हूँ सुनो इस प्रकार शी मारकंडे पुराण में सारवनिक मनवंतर की कता के अंतरगत देवी महात्मे में मधू कैटब वद नामक पहला अध्याय भगवती जगदंबिका के चर्ड़ों में समर्पित है